Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की collectivereading है और आज हम करने जा रहे हैं no contact reading. आपके पर्सन क्या फील कर रहे हैं आपके लिए, ये हम जानने की कोशिश करेंगे। सो रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है, सेपरेशन है, ये सब लोगों के लिए रीडिंग ओपन है। इसके अलावा आप मेल के लिए देख सकते हैं इस वीडियो को, फीमेल के लिए और सेम जेंडर के लिए भी, सबके लिए ये रीडिंग ओपन है। इसके अलावा शुरुआत से पहले मैं हमेशा ये कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी फाइनल डेस्टिनेशन सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, थैंक यू सो मच आप लोगों के प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। सो अब हम स्टार्ट करते हैं आज की ये रीडिंग। रीडिंग के आखिर में channeledmessages भी होंगे, लेटर्स और नंबर्स भी होंगे और शुरुआत में हम आपके लिए सॉन्ग्स देखेंगे। सो इसमें बहुत सारे सॉन्ग्स हैं। लेट्स सी कि आज आपके लिए क्या सॉन्ग्स आए हैं। तो ये बहुत सारे सॉन्ग्स आ गए हैं और ये मैं नहीं लूँगी और मैं इंटुइटिवली इसमें से सॉन्ग्स आपके लिए निकालूंगी, दो सॉन्ग्स। ओके, वन एंड ओके, फिर भी थ्री आ ही गए हमारे पास। सो ऑल राइट, हम ये तीनों रख लेते हैं। सो फर्स्ट वी हैव तू प्यार है किसी और का, तुझे चाहता कोई और है। सो ये सॉन्ग आपको पता होगा, ये आप लोगों के लिए आया है। आप ज़रूर इस सॉन्ग को सुनिएगा इस रीडिंग के बाद, शायद इसमें आपके लिए कोई एक्स्ट्रा मैसेज हो। देन वी हैव कजला, ये अफसाना खान का सॉन्ग है, ये भी आप सुनिएगा, बहुत अच्छा सॉन्ग है। सो बहुत सैड वाइब्स आ रही हैं, डेफिनेटली आप लोग सेपरेशन से गुजर रहे हैं, ब्रेकअप, जो तू मेरा हमदर्द है। सो ये आप दोनों की म्यूचुअल फीलिंग मुझे लग रही है। ये सॉन्ग बहुत खूबसूरत है, आप लोग सुनिएगा। सो आई फील कि ये आप दोनों की फीलिंग है कि जब आप दोनों एक साथ होते हैं तो आप ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए भी रेडी होते हैं। आपको लगता है कि हर मुश्किल आसान हो जाएगी अगर आप दोनों एक दूसरे के हमदर्द बने, right? So very beautiful song. ये तीनों सॉन्ग्स आपके हैं आज के लिए। सो आपने सुनना है इन सॉन्ग्स को। लेट्स स्टार्ट। स्पिरिट हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा, वो क्या फील कर रहे हैं मेरे व्यूअर के लिए, उनकी feeling. Okay, we have the chariot, then we have judgement. Okay, वो क्या फील कर रहे हैं मेरे व्यूअर के लिए spirit? Divine message. Okay, we have three of swords. कुछ लोगों के लिए थर्ड पार्टी हो सकती है, इसीलिए गाना भी वो आया कि तू प्यार है किसी और का, तुझे चाहता कोई और है। सो थर्ड पार्टी शो हो रही थी इस सॉन्ग में भी। सो वी हैव डेथ, काफ़ी ज़्यादा पेनफुल एंडिंग हुई है आप लोगों की। We have queen of swords, then we have the moon. काफ़ी हैवी एनर्जीज हैं आज की no contact reading की। टू मोर कार्ड्स स्पिरिट, वो क्या फील कर रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं मेरे व्यूअर के लिए। We have two of pentacles. कुछ लोगों को शायद बहुत अरसा बीत गया है इंतज़ार करते करते अपने पर्सन का, ये भी मुझे फील हो रहा है। और कुछ लोगों का रिसेंटली हुआ है ब्रेकअप, बट यहाँ पर डिज़ायर है आपके पर्सन की कि वो आपसे अपोलोजाइज़ करें। अगर टोटली आप लोग दोबारा कनेक्शन में नहीं भी आते हैं तो भी आपके पर्सन की ये डिज़ायर इस वक्त ज़रूर है कि आप उनको माफ़ कर दें। सो एक सॉन्ग नीचे भी गिर गया था, सो आई फील कि ये एक एक्स्ट्रा मैसेज होगा, सो ये भी मैंने उठा लिया है। ये सॉन्ग हम पहले देख लेते हैं और फिर हम आगे बढ़ेंगे। सो वी हैव तुम कमाल करते हो। सो इसमें भी थर्ड पार्टी आ गई, ये भी अफसाना खान का सॉन्ग है। ये दोनों कजला एंड तुम कमाल करते हो, ये आ, तीनों, ये दोनों सॉन्ग्स, बल्कि तीन सॉन्ग्स आज थर्ड पार्टी को शो कर रहे हैं। सो ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, डेफिनेटली थर्ड पार्टी है और कार्ड्स में भी कंफर्मेशन आ गई है। थर्ड पार्टी उनकी फैमिली भी हो सकती है, आपको पता होगा कि थर्ड पार्टी क्या है। सो, तुम कमाल करते हो, ये सॉन्ग बहुत अच्छा है, ये आपने ज़रूर सुनना है। इसमें भी आपके लिए कोई स्पेशल मैसेज हो सकता है। इसमें इसकी जो वीडियो है उसमें भी दिखाया जाता है कि लड़का जो है वो लड़की को चीट कर रहा होता है, सो लड़की उसको पकड़ लेती है रंगे हाथों। सो कुछ इस तरह की सिचुएशन में भी आप में से किसी के साथ लिटरली हुई हो। बट एनीवेज बढ़ते हैं हम रीडिंग की तरफ। यहाँ पर पाइसिस, कैंसर, स्कॉर्पियो है, यहाँ पर लीब्रा, जेमिनाई, एक्वेरियस है एंड टॉरस, वर्गो या कैप्रिकॉर्न भी आप ऐड कर लीजिए टू ऑफ पेंटिकल्स की वजह से। सो फायर साइन यहाँ पर नहीं है, but regardless of star signs अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। स्टार साइंस को लेकर आपने परेशान नहीं होना, बट इसमें फायर नहीं है और सिम्बॉलिकली अगर हम देखें तो आई फील कि एक्शन की कमी है। आपके पर्सन लेवल अप नहीं हो रहे, आगे नहीं बढ़ रहे, आ, आपसे कांटेक्ट नहीं कर रहे, डेफिनेटली कोई एक्शन नहीं ले रहे। वो डिज़ायर है कि वो आपसे माफ़ी मांगे। आपके पर्सन भी बड़ा हैवी फील कर रहे हैं इस वक्त। आ, अगर थर्ड पार्टी है भी, आई फील कि वो थर्ड पार्टी के साथ खुश नहीं है या वो ख़त्म कर चुके हैं थर्ड पार्टी को या करने वाले हैं, बहुत जल्दी वो थर्ड पार्टी ख़त्म करने वाले हैं। आज जिस एनर्जी में हम ट्यून इन हैं, मुझे डेफिनेटली ये नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन बहुत सैड हैं। जितनी तकलीफ़ आपको हो रही है उन्हें भी उतनी ही ज़्यादा तकलीफ़ है और मुझे ये भी फ़ील हो रहा है कि उन्हें आप ही से लगाव है, अभी भी है, और वो टाइम बहुत ज़्यादा ले रहे हैं, बहुत ज़्यादा स्लो प्रोग्रेस कर रहे हैं वो।
क्योंकि बहुत ज़्यादा कमी है यहाँ पर एक्शन की, फायर की, पैशन की बहुत ज़्यादा कमी है। सो I feel कि आपके पर्सन थोड़े से लेज़ी भी हैं, बाय नेचर ही लेज़ी हैं, चाहे उनका कोई भी स्टार साइन हो। सो I feel कि उन्होंने बहुत ही स्लो आपके साथ प्रोग्रेस की थी इस कनेक्शन में एंड स्टिल बहुत स्लो हैं और वो एक्शन नहीं ले रहे। वो आपसे अपोलोजाइज़ करना चाहते हैं। ऑल्सो I feel कि आप में से कुछ लोगों ने उन्हें ब्लॉक कर दिया है या आप मूव ऑन करना चाह रहे हैं अब उनसे, और आपने एक बहुत हेल्दी बाउंड्री सेट की है। क्वीन ऑफ सोर्ड्स आपको पता है बहुत डायरेक्ट है, चाहे आपका जेंडर जो भी हो। क्वीन ऑफ सोर्ड्स बहुत डायरेक्ट है, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है और uh, इन्होंने अपनी हेल्दी बाउंड्री लगा दी है जो कि आप हैं, द व्यूअर। I feel कि आप अब नॉनसेंस बर्दाश्त नहीं करने वाले। आपने एक फ़ाइनल डिसीजन लिया है कि अगर आपके पर्सन अपोलोजाइज़ कर लेंगे जल्दी तो ठीक है, मे बी आपने कोई टाइम फ्रेम भी रखा हुआ है कि इतने अरसे में अगर इन्होंने अपोलोजाइज़ कर लिया तो फिर आप माफ़ कर देंगे और इतने अरसे में अगर नहीं किया तो आप नहीं करेंगे। सो, आपकी ये एनर्जी है और आपके पर्सन आपसे बात करना चाहते हैं डेफिनेटली, लेकिन थोड़ी सी कंफ्यूजन है, तकलीफ़ है, आ, थोड़ी सी हेजिटेशन है, डरते भी हैं आपसे। But with the death card I feel कि ये मेजर ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है, जैसे कि आप लोगों को पता है। और आपके पर्सन के अंदर इस वक्त इतनी करेज, इतनी हिम्मत कह लीजिए कि नहीं है कि वो आपको फेस कर सकें और इतना ज़्यादा ट्रांसफॉर्म हो सकें आ, और वो आपकी तरफ आ सकें, आपको परस्यू कर सकें। उनको ऐसे लगता है कि उनमें इतनी विल पावर नहीं है, इतनी स्ट्रेंथ नहीं है कि वो आपको फेस कर सकें। कुछ ऐसी उनकी फीलिंग है इस वक्त, काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, लो फील कर रहे हैं और कॉन्फिडेंस की बहुत ज़्यादा कमी मुझे फ़ील हो रही है। आपके पर्सन को इस वक्त बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है डेफिनेटली। ऑल्सो I सी कि वो थोड़ा सा उन्होंने ख़ुद को आइसोलेट किया हुआ है, वो बहुत ज़्यादा लोगों से मिल भी नहीं रहे हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं। द चैरियट एंड जजमेंट, उन्हें मेजर मेजर रियलाइजेशन हो रही है। I feel कि आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा या तो उनका ज़मीर मलामत कर रहा है या डिवाइन की तरफ से उन्हें साइंस मिल रहे हैं, उनकी हायर सेल्फ उन्हें झिंझोड़ रही है कि जो उन्होंने किया वो उन्हें नहीं करना चाहिए था, उन्हें एक्शन लेना चाहिए, उन्हें आगे बढ़ना चाहिए, उन्हें लेवल अप होना चाहिए। उन्हें डेफिनेटली ये साइंस मिल रहे हैं, उन्हें उनकी गट, उनकी इंट्यूइशन गाइड कर रही है, बट वो उस पर अमल नहीं कर रहे हैं क्योंकि कॉन्फिडेंस की कमी है। उन्हें समझ नहीं आ रहा कि उन्हें ये स्टेप लेना चाहिए या नहीं, आपसे अपोलोजाइज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। बट यहाँ पर मेजर ट्रांसफॉर्मेशन होगी I feel, क्योंकि यहाँ पर डेथ कार्ड प्रेजेंट है। बट uh, आपके पर्सन अभी रेडी नहीं है उसके लिए I feel. सो जजमेंट को हम क्लैरिफाई कर लेते हैं। ओके, दो कार्ड्स आ गए।
So we have the tower and page of pentacles. So इसके साथ मुझे ये फील हो रहा है, ये दो कार्ड्स जजमेंट को हमने क्लैरिफाई किया, आपके पर्सन को ये महसूस हो रहा है कि उन्हें आपको अपॉलोजी ऑफ़र करनी चाहिए। एक ये मैसेज मुझे इससे आ रहा है। दूसरा ये कि आपके person again with the tower बहुत परेशान है। आ, मुझे कुछ लोगों के लिए फ़ील हो रहा है कि कुछ लोगों का तो बहुत देर हो चुकी है लड़ाई को और कुछ लोगों की रिसेंटली हुई है। सो ये मैसेज उनके लिए आ रहा है जिनकी रिसेंटली फ़ाइट हुई है। आपके पर्सन अभी भी बहुत परेशान है, वो चाहते हैं कि गुस्सा थोड़ा सा कम हो जाए आपका, फिर वो आपको अपोलोजाइज़ करेंगे, आपसे अपॉलोजी ऑफ़र करेंगे। ऑल्सो I feel कि आपके पर्सन को इस प्रेजेंट टाइम में ये महसूस होता है कि उनके पास इनफ है नहीं आपको ऑफ़र करने के लिए, इसलिए भी वो खामोश हैं। उनको लगता है कि वो आपको इस प्रेजेंट टाइम में कम ही टाइम दे सकेंगे, अटेंशन ज़्यादा नहीं दे सकेंगे, आप पर इन्वेस्ट नहीं कर पाएंगे, इसलिए भी वो शायद आपको अप्रोच नहीं कर रहे हैं, रीच आउट नहीं कर रहे हैं। सो ये डिफरेंट चीज़ें यहाँ पर हाईलाइट हुई हैं जजमेंट को क्लैरिफाई करने से, और बहुत ज़्यादा परेशान है। डेफिनेटली द टावर का कार्ड यहाँ पर आया है, बट आपके पर्सन को रियलाइज़ हो रहा है कि उन्होंने गलती की है और उन्हें इसे सुधारना चाहिए। सो, अब हम डेथ कार्ड को क्लैरिफाई कर लेते हैं। वैसे तो ये मेजर ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है, but we have three of cups. So maybe आपने लिटरली उनको कुछ लोगों के साथ देखा या थर्ड पार्टी के साथ देखा। कुछ लोगों के लिए मुझे बहुत क्लियरली ये मैसेज आ रहा है, और फिर आपने इन्हें बोला कि बस अब मेरी बस हो चुकी है, अब मुझे आपके साथ नहीं चलना है। सो, आपके पर्सन ने कुछ ऐसा किया है जो थोड़ा सा शेमफुल भी था। आ, बहुत सुपर सुपर स्पेसिफिक मैसेजेस आ रहे हैं आज। सो, आपके पर्सन ने कुछ ऐसा किया जो शेमफुल था और अब वो आपको फेस करने की पोजीशन में नहीं है, क्योंकि उनके पास इतनी करेज नहीं है कि वो आपको फेस कर सकें। आपने कुछ देख लिया ऐसा, कोई सच्चाई, मे बी आपने उनका टेक्स्ट मैसेज देख लिया, किसी एक्स ने किया, थर्ड पार्टी ने किया, व्हाटएवर, बट आपने कुछ देखा है, आपके सामने कुछ रिवील हुआ है। ऑल्सो I feel कि आपने उन्हें चेंज करने की बहुत कोशिश की, आपने उन्हें समझाने की बहुत कोशिश की कि आप अपने इन पैटर्न्स को बदलें, आप अपनी इन आदतों को बदलें, बट उन्होंने बहुत लाइट लिया, बहुत ईजी लिया और वो सीरियसली नहीं ले रहे थे आपकी बातों को। और फाइनली आपने फिर ये सोचा कि अब बस मुझे अब आगे नहीं चलना है, क्योंकि आप लेवल अप हो ही नहीं रहे हैं। सो कुछ लोगों के लिए मुझे ये फील हो रहा है। So two of pentacles, the moon, इन दोनों को क्लैरिफाई करते हैं। Okay, we have ace of pentacles. Again ये वही बात आ गई कि आपके पर्सन को लगता है कि अभी उन वो नहीं आपको उतना ऑफर कर सकते जितना आप डिज़र्व करते हैं, और इसलिए भी उनमें कॉन्फिडेंस की कमी है। उनको ऐसा लगता है कि वो फाइनेंशियली या तो स्टेबल नहीं है, आ, अगर फ़ीमेल हैं तो उनके शायद फैमिली के कुछ सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं या फिर उन्होंने आ, कुछ अरसा आपको चीट किया, इस वजह से भी उन्हें लगता है कि अब आप उनकी ऑफ़र एक्सेप्ट नहीं करेंगे और उनके पास एक बहुत स्टेबल ऑफ़र है भी नहीं इस वक्त आपको देने के लिए, इसलिए भी वो आपको अप्रोच नहीं कर रहे हैं। बट डिज़ायर आपके लिए डेफिनेटली है, आपके लिए प्यार भी मैं देख रही हूँ यहाँ पर, बट इसके साथ साथ मैं ये देख रही हूँ कि बहुत इमेच्योर वाइब्स हैं आपके पर्सन, बहुत ज़्यादा मैच्योर नहीं हैं इस वक्त, चाहे उनकी एज जो भी हो, बट I feel कि आपके पर्सन की निस्बत आप बहुत ज़्यादा मैच्योर हैं, आप चीज़ों को अंडरस्टैंड करते हैं, आप प्रैक्टिकल हैं, आप लॉजिकल हैं और उसके साथ साथ आप बहुत लविंग भी हैं। बट आपके पर्सन अभी आ, बहुत ज़्यादा मुझे ऐसे लग रहा है कि यस इमेच्योर वाइब्स हैं, यही राइट वर्ड मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है। और I also feel bottom of the deck we have ace of swords. वो आपसे कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे हैं, कम्युनिकेशन का वो लेवल नहीं है जो आप चाहते हैं, क्योंकि आप बहुत अच्छे से कम्युनिकेट करते हैं, आपको एक्सप्लेन करना बड़े अच्छे से आता है, अंडरस्टैंड करते हैं आप, आप बातों आ, बातें करके आप मसलों को रिजॉल्व करना जानते हैं, बट आपके पर्सन उस लेवल पर कम्युनिकेट उन्हें करना नहीं आता है जो आपका लेवल है, राइट? आपके पर्सन मैच्योर नहीं है अपनी कम्युनिकेशन में, um, काफ़ी इमेच्योर वाइब्स आ रही हैं। सो uh, कुछ और ऑरेकल्स देख लेते हैं आप लोगों के लिए और क्या फील कर रहे हैं वो आपके लिए। Okay, we have keep an open mind. Your soulmate may differ from your usual type and expectations. So इससे मुझे ये लग रहा है कि अगर आपका दिल करता है अभी इनको थोड़ा और टाइम देने का तो आप बिल्कुल दीजिए। कीप एन ओपन माइंड, आपके सोलमेट आपसे डिफरेंट हो सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। अगर आप उनको माफ़ करना चाहें और फिर उनके साथ आगे चलना चाहें तो ये टोटली आपका डिसीजन होगा। But with this card I feel कि आपके पर्सन काफ़ी ओपन माइंडेड हैं इस वक्त, ऑप्टिमिस्टिक होकर सोच रहे हैं। डेफिनेटली वो आपसे सुलह तो करना चाहते हैं, मुझे ये क्लियरली नज़र आ रहा है और इसीलिए वो काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक होकर सोच रहे हैं और वो आप दोनों के दरमियान जो भी डिफरेंसेस हैं उनको ख़त्म करना चाहते हैं, वो आपसे बात तो करना चाहते हैं, डेफिनेटली मुझे ये महसूस हो रहा है। So we have trust and free yourself. So आपके पर्सन डेफिनेटली सोच रहे हैं ख़ुद को डिटैच करने के बारे में, फ्री करने के बारे में, लिटरली थर्ड पार्टी से, जो मैंने पहले आपसे डिस्कस किया। और वो ट्रस्ट करते हैं आप पर कम्प्लीटली, आप बहुत ट्रस्ट वर्दी हैं। इससे मुझे ये भी महसूस हो रहा है कि आपके पर्सन को आप पर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट है। कहीं ना कहीं उनका दिल अभी भी ये सोचता है, उनके दिल को अभी भी ट्रस्ट है कि आप उनका इंतज़ार कर रहे हैं या आप अभी भी उनसे प्यार करते हैं, ये भी उनको ट्रस्ट है। बट uh, uh, आपके लिए भी ये मैसेज आया है कि this situation is calling for you to have faith. अगर आप फेथ रखेंगे तो बहुत पॉसिबिलिटी है कि आपके पर्सन चेंज भी होंगे, अपने आप को फ्री भी करेंगे नेगेटिव बिलीफ सिस्टम से, पास्ट से, थर्ड पार्टी से, और ज़रूर आपकी तरफ आएंगे, आपको परस्यू करेंगे।
सो ये काफ़ी अच्छा मैसेज आया है, काफ़ी पॉजिटिव मैसेज आया है ये। सो लेट्स सी कि वो और क्या फील कर रहे हैं। सो डेफिनेटली अगर यहाँ पर थर्ड पार्टी है, आपके पर्सन खुश नहीं है थर्ड पार्टी के साथ, बट आपका सवाल ये होगा कि उन्हें थर्ड पार्टी में जाना ही नहीं चाहिए था, क्योंकि अगर उन्हें आपसे वाकई ही प्यार होता तो वो किसी और की तरफ जाते ही क्यों। बट समटाइम्स इस तरह की चीज़ें हो जाती हैं और काफ़ी ऐसे भी आ, केसेस मैंने देखे हैं, आपने भी देखा होगा कि लोगों के ब्रेकअप होते हैं, बड़ा कुछ हो जाता है, लेकिन वो बाद में फिर से इकट्ठे हो जाते हैं and they live happily ever after. उसके बाद कभी भी उस तरह का कोई मसला नहीं होता। सो, इस तरह की बहुत सी चीज़ें होती हैं, इसीलिए कहा जा रहा है कि keep an open mind. But ये टोटली आपका डिसीजन होगा। अगर कोई रिलेशन टॉक्सिक है, टॉर्चरस है, आपकी एनर्जी को ख़राब कर रहा है, डेफिनेटली आप उससे डिटैच हो जाइए। इसमें आपने टोटली अपनी इंटुइशन को फॉलो करना है, right. So we have take time to breathe out. So आपके पर्सन रिलीज़ करना चाहते हैं नेगेटिविटी को। ऑल्सो वो इस वक्त इंतज़ार कर रहे हैं कि आपका गुस्सा जब ठंडा होगा फिर ही वो आपसे बात करेंगे, क्योंकि जो भी हुआ बहुत सडन हुआ, बहुत अनएक्सपेक्टेडली हुआ और बहुत ज़्यादा उसने टर्मोइल पैदा किया, इनर टर्मोइल आप में भी और आपके पर्सन में भी, गुस्सा भी बहुत ज़्यादा उसने पैदा किया सिचुएशन ने। सो, आप दोनों को टाइम चाहिए रिलीज़ करने का, नेगेटिविटी को, एक दूसरे को माफ़ करने का, राइट। सो आपके पर्सन यही फील कर रहे हैं कि आप दोनों का गुस्सा जब ठंडा हो जाएगा, नॉर्मलाइज हो जाएंगी चीज़ें, फिर वो आपसे कम्युनिकेट करेंगे, डेफिनेटली कम्युनिकेट करेंगे, अपोलोजाइज़ भी करेंगे। बट अभी उनको ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा फ्रेश है ये फाइट, बहुत ज़्यादा फ्रेश है गुस्सा, सो अभी वो नहीं आ रहे आपकी तरफ, क्योंकि उन्हें पता है कि अभी अगर वो आएंगे तो फिर लड़ाई हो जाएगी, क्योंकि फिर से डिस्कशन होगी उसी बात पर जिस पर लड़ाई हुई थी और फिर एक ग्रैंड लड़ाई होगी। ये मैं हमेशा कहती होती हूँ कि एक लड़ाई के बाद जब आप फ़ौरन से सुलह करने की कोशिश करते हैं, उस पर एक ग्रैंड लड़ाई हो जाती है। So anyways, it's not funny, I know. We have luck is on your side and you are good enough. So yes, आप पावरफुल हैं, you are good enough, आप में किसी चीज़ की कमी नहीं, आप बेहतर से बेहतर अट्रैक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आपके पर्सन भी ये बात जानते हैं कि यू आर गुड इनफ, आपको कोई भी बेहतर से बेहतर अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी, आपको किसी चीज़ की कमी नहीं है। And luck is on your side, आप बिल्कुल लकी हैं, बिल्कुल आपके पास हर चीज़ है, आपके पास ऑप्शंस भी हैं। सो आपने आ, इस सारी सिचुएशन पर परेशान नहीं होना। ऑल्सो I feel कि अगर आप इनको भी अपनी ज़िंदगी में अट्रैक्ट करना चाहते हैं तो भी luck is on your side, आपको फेथ रखना होगा इस सिचुएशन पर और ओपन माइंड के साथ आगे बढ़ना होगा अगर आप बढ़ना चाहते हैं। अगेन मैं ये कहूँगी क्योंकि बहुत पॉसिबिलिटी है कि आपके पर्सन फ्री कर लेंगे अपने आप को, जो भी बाउंड्रीज़ हैं, जो भी कोडिपेंडेंसी है, जो भी थर्ड पार्टी है, एंड I feel कि यहाँ पर पॉसिबिलिटी है कि आपके पर्सन लेवल अप होंगे because we have this death card. आपकी ये जो सेपरेशन है ये आपके लिए ब्लेसिंग इन डिस्गाइज है, क्योंकि इसमें आपके पर्सन को मौका मिल रहा है कि वो लेवल अप हों, वो बेहतर इंसान बने, वो चेंज करें अपने पैटर्न्स को, राइट। सो आपने ये जो हेल्दी बाउंड्री सेट की है इससे आपके पर्सन को रियलाइज़ हो रहा है, उन्हें मौका दिया है आपने लेवल अप होने का, बेहतर इंसान बनने का। सो अब हम उनकी तरफ से आपके लिए channeledmessages देख लेते हैं और इंटुइटिवली इसमें से मैं आप लोगों के लिए मैसेजेस निकालूंगी। अगर अभी वो आपसे कुछ कहते तो क्या कहते, वो क्या कहना चाहते हैं आपसे, ये हम देखने की कोशिश करेंगे। सो क्या कहना चाहते हैं वो आपसे? ओके, आई थिंक कि ये काफ़ी हो गए हैं। सो लेट्स स्टार्ट कि अभी अगर वो आपसे कुछ कहते तो क्या कहते। Channeled messages from your person. So first we have, will you accept me? So इस बात का डर है आपके पर्सन को, जो मैंने पहले आपसे अभी कहा था कि उनको अब कंफर्म नहीं है, वो समझ नहीं पा रहे कि अब आप उन्हें एक्सेप्ट करेंगे या नहीं। वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, उनको लगता है कि जो उन्होंने किया अब आप उनको माफ़ नहीं करने वाले हैं। Sometimes I stay awake thinking of you. So कभी कभार उनको नींद नहीं आती है, वो जागते रहते हैं और आपके बारे में सोचते रहते हैं। रात को ज़्यादा उन्हें आपकी याद आती है। This connection is intense. Yes, ये कनेक्शन बहुत इंटेंस है आप लोगों का। I am not sure about my feelings. So वो बहुत ज़्यादा कन्फ्लिक्टेड हैं अपनी थॉट्स में, उनको समझ नहीं आ रहा कि वो लिटरली फील क्या कर रहे हैं, उन्हें माफ़ी मांगनी चाहिए, खामोश रहना चाहिए, क्या करना चाहिए। I want us to be friends only. So ये एक बहुत स्पेसिफिक मैसेज है, शायद उन्होंने आपको फ्रेंड जोन में रखा हुआ था, लेकिन मिक्स्ड मैसेजेस भी देते थे, किसी और के साथ भी साथ साथ फ्लर्ट करते थे और आपको भी बीच में लटकाया हुआ था। अगर ये डायनामिक है फिर तो आपने बहुत ज़बरदस्त किया है, और नहीं भी है ये डायनामिक तो भी आपने ज़बरदस्त किया है अपनी बाउंड्री लगाकर। You still hold a piece of my heart, but आपकी एक ख़ास जगह है उनके दिल में, इस बात को वो एडमिट कर रहे हैं कि येस, आपकी वो जगह कोई नहीं ले सकता। I don't know what to do. Yes, उन्हें नहीं समझ आ रही कि उन्हें क्या करना है या क्या करना चाहिए। I am watching you from the outside. Maybe वो कुछ लोगों से, आपके म्यूचुअल फ्रेंड्स से आपके बारे में पूछते रहते हैं, जानकारी लेते रहते हैं, या आपका सोशल मीडिया भी वो स्टॉक करने की कोशिश करते हैं फेक अकाउंट्स से। Stay with me. So वो चाहते हैं कि आप हमेशा उनके साथ रहें। Missing you comes in waves, tonight I am drowning. Yes, आज आपको ख़ास तौर पे बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं वो। I don't feel good at all. उन्हें बिल्कुल भी अच्छा फील नहीं हो रहा। डेफिनेटली ये तो हमने पहले ही देख लिया था। You are my lost paradise. So आप बहुत हेवनली हैं, एंजेलिक थे, आपकी एंजेलिक वाइब्स हैं, बट उनको लगता है कि उन्होंने खो दिया है इस, इस हेवनली इंसान को जो आप थे, right. I pretend I don't care. So अगर अभी वो प्रिटेंड कर रहे हैं, कुछ सोशल मीडिया पर अपनी तस्वीरें लगा रहे हैं या आ, बहुत कूल बनने की कोशिश कर रहे हैं, हैप्पी फेस दिखा रहे हैं, बिल्कुल झूठ है, सिर्फ प्रिटेंड कर रहे हैं, ऐसा असल में कुछ नहीं है, बहुत सैड हैं। I am trying to listen to my heart, वो कोशिश कर रहे हैं कि उनका दिल, उनकी हायर सेल्फ, उनकी इंटुइशन जो उन्हें गाइड कर रही है वो उस पर अमल करें, क्योंकि डेफिनेटली उनकी इंटुइशन, उनकी हायर सेल्फ उनको ये बता रही है कि उनसे गलती हुई है। You don't know the real me. Yes, आप उनकी असलियत नहीं जानते हैं क्योंकि उन्होंने एक मास्क चढ़ाया हुआ है, वो अपनी ट्रू ऑथेंटिक सेल्फ आपको नहीं दिखा रहे, जितनी फीलिंग्स आपके लिए उनके दिल में हैं वो आपको नहीं बता रहे, बहुत ज़्यादा शो ऑफ कर रहे हैं वो इस वक्त, बट डेफिनेटली बहुत आपसे बात करने का दिल कर रहा है उनका। सो, अब हम आपके लिए लेटर्स और नंबर्स देख लेते हैं। लेटर्स और नंबर्स, ओके, काफ़ी सारे आ गए। So let's start. We have 555। So 5 change का नंबर है और चैलेंज का भी। एफ 444, वाओ। सो किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है, किसी का हाउस नंबर, किसी का कार नंबर, मोबाइल नंबर हो सकता है, देख लीजिए। और अगर कोई वर्ड आप बना सकें इन अल्फ़ाबेट्स से, किसी का नेम इनिशियल हो सकता है, किसी के नेम के मिडल में कोई अल्फ़ाबेट हो सकता है, लास्ट में हो सकता है, सर नेम में हो सकता है, देख लीजिए। So we have F Q K I L I T F X N, then we have Y 666, wow, 456. So progress हो रही है I feel. 666 again. Then we have R U L C L, double L हो गया, ट्रिपल बल्कि, F Y, number 4 M, number 7 B, okay, and then M again. So यहाँ पर 4 5 6 7. सो आई थिंक ये प्रोग्रेस हो रही है, इससे हमें ये एक इंडिकेशन मिल रहा है। देख लीजिए इससे अगर आप कोई वर्ड बना सकें। ये आप लोगों के लेटर्स और नंबर्स हैं और ये आप लोगों की रीडिंग थी। कुछ भी आपसे रेजोनेट किया, पसंद आया आप लोगों को, मुझे आपने ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना है। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जाते जाते मेरी हमेशा आप लोगों के लिए दुआ होती है कि आप लोग अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं, न्यू लव, ट्रू लव, आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.